उत्तर प्रदेश के सुल्तानपुर जिले में आज उस समय कोहराम मच गया जब पारिवारिक विवाद में एक कलयुगी चाचा ने अपने पाँच साल के भतीजे का गला घोंटकर हत्या कर दी. घटना की सूचना के बाद मौके पर पहुंची पुलिस मृतक बच्चे के शव को कुएं से बाहर निकलवाकर पोस्टमार्टम के लिए भेज मामले की तफ्तीश में जुट गई. दरअसल ये मामला है बल्दीराय थाना क्षेत्र के पूरे चेत मजरे देवली गांव का, जहां घरेलू पारिवारिक विवाद में एक कलयुगी चाचा श्यामू ने अपने पाँच साल के भतीजे रितेश की गला घोंटकर हत्या कर दी और उसके शव को कुएं में फेंक दिया. दरअसल बुधवार की शाम रितेश अपने घर में खेल रहा था कि तभी उसके चाचा श्यामू ने बहला फुसलाकर उसको घर से बाहर ले गया और गला घोंटकर उसकी हत्या कर शव को गांव के बाहर स्थित कुएं में फेंक दिया. घर के बाहर खेल रहे रितेश की जब परिजनों ने तलाश शुरू की तो उसका कहीं कुछ पता नहीं चला. रितेश की मां ने अपने देवर श्यामू पर शंका व्यक्त करते हुए जब इसकी शिकायत पुलिस से की तो पुलिस ने आरोपित श्यामू को हिरासत में लेकर पूछताछ शुरू की तो पता चला कि उसने ही अपने भतीजे की गला घोंटकर हत्या कर दी है और उसके शव को कुएं में फेंक दिया है, जिसके निशानदेही पर पुलिस ने मृतक बच्चे के शव को कुएं से बरामद कर पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया है. आरोपित श्यामू को बल्दीराय थाने की पुलिस ने हिरासत में लेकर विधिक कार्रवाई में जुट गई है और पूरे मामले पर कार्रवाई की जा रही है.
पुतहु का मारी के फेंके।